हेलो पेरेंट्स, मैं Pinky स्वागत करती हूँ आपके अपनी चैनल Parents Help में। My dear parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे।
My dear parents, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि हमारे जो नवजात शिशु होते हैं वो बहुत ज़्यादा जीभ को, अपनी टंग को बाहर क्यों निकालते हैं। जी हाँ, कभी-कभी आपने एक बात अपने बच्चे में नोटिस करी होगी कि आपके जो नवजात शिशु होते हैं, स्पेशली जो जीरो से सिक्स मंथ तक के बेबी होते हैं, वो बहुत ज़्यादा अपने टंग को बाहर निकालते हैं। तो कभी-कभी हमें लगता है कि हमारा बच्चा ऐसी हरकत क्यों कर रहा है, क्या हमारा बच्चा ही ऐसी हरकत करता है या कोई और भी बच्चे ऐसे करते हैं। तो इसी के बारे में हम बताएंगे कि ऐसे बच्चे क्यों करते हैं, क्या रीज़न है जिसकी वजह से बच्चे बार-बार अपने जीभ को बाहर निकालता है। तो इसमें देखिए, आपको घबराने की, अ, घबराने वाली बात बिल्कुल भी नहीं है। अगर इस तरीके की एक्टिविटी आपका बच्चा कर रहा है तो उसके कुछ कारण होते हैं जो कि मैं आपको इस video में एक्सप्लेन करने वाली हूँ। सबसे पहले देखिए, मैं आपको बता दूँ, ये कभी-कभी सफोकेशन के कारण बच्चे का जब जी घुटने लगता है या किसी प्रकार की सफोकेशन होती है या उसकी नाक बंद हो जाती है, जब बच्चों को कोल्ड हो जाता है, उसकी नोज़ एकदम ब्लॉक हो गई है या गले में किसी भी, अ, जो उसकी चेस्ट है, गले में कफ भरा हुआ है, तब ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि बच्चा बहुत जल्दी जल्दी जीभ को बाहर निकालता है और बाहर निकाल कर वो अपने आप को एडजस्ट करता है, अपनी सांस को, अपनी ब्रीथिंग को एडजस्ट करने की कोशिश करता है। आप देखना कि अक्सर जब बच्चे की नाक ब्लॉक हो जाती है, जुकाम हो जाता है या फिर उसके छाती में कफ जमा हो जाता है, तो बच्चे बहुत ज़्यादा जीभ को बाहर निकालते हैं। तो ये एक रीज़न माना जाता है। साथ ही साथ जब गर्मियों का मौसम होता है तो बहुत ज़्यादा जब गर्मी पड़ती है तो ऐसा सजेस्ट किया जाता है कि जीरो से सिक्स मंथ तक के बच्चे को पानी नहीं पिलाना चाहिए, या बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है तो हम, आ, आरओ का पानी या फिर बॉइल्ड वाटर ठंडा करके अपने बच्चे को कुछ ड्रॉप्स दे सकते हैं। बट हमें नॉर्मल पानी अपने बच्चे को नहीं देना चाहिए क्योंकि उससे बच्चे को इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। बट अगर बच्चा जीभ निकाल रहा है बार-बार तो आप समझ जाइए कि उसको प्यास लगी हुई है, उसका मुंह सूखा हुआ है और वो कुछ लिक्विड अपने माउथ में ज-, मांग मतलब चाहता है। तो ऐसी कंडीशन में अगर बच्चा बार-बार जीभ निकाल रहा है तो कुछ ड्रॉप पानी की हमें बच्चे के माउथ में डाल देनी चाहिए। लेकिन ध्यान रखें पानी एकदम प्योर बॉयल या फिर आरओ का पानी होना चाहिए, जिससे कि बच्चों को किसी प्रकार का इन्फेक्शन ना हो। तो जीभ निकालने का एक कारण यह भी है कि बच्चा थर्स्टी है, थोड़ा सा प्यासा है, तो उसे प्यास लगी हुई है, उसका मुंह सूखा हुआ है, इस वजह से वो बार-बार जीभ को बाहर निकाल रहा है। थर्ड जो पॉइंट है मैं बताऊंगी कि किसी किसी बच्चे की, यानी दस में से सिक्स सेवन जो बच्चे होते हैं वो अपनी टंग को बाहर निकालते हैं। अपनी टंग को जो बाहर निकालने की उनकी एक एक्टिविटी होती है जो कि बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल है, उसमें आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बच्चा ऐसे करते हैं, एक नॉर्मल प्रोसेस है कि अपनी टंग को बार बार होठों पर उसको फेरना या बार बार उसको बाहर निकालना, ठीक है। तो इस तरीके से वो अपनी टंग को बाहर निकाल कर अपने लिप्स को भी सक करने की कोशिश करते हैं। तो ये भी एक नॉर्मल प्रोसेस है यदि आपका बच्चा बार बार टंग को बाहर निकाल रहा है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे बताऊंगी, यदि आपके बच्चे को भूख लगी है और वो भूखा है तो भूख के कारण भी वह बार बार अपने जीभ को बाहर निकालने की कोशिश करेगा। भूख लगने पर शिशु जीभ को बाहर निकालकर अपनी माँ को संकेत देता है कि भाई अब भूख लगी है माँ, जल्दी से कुछ दूध वूध पिला दो। तो इस तरीके से बच्चा जब भूख लगने पर भी अपनी टंग को बाहर निकालकर अपनी माँ को संकेत देता है। नेक्स्ट हम पॉइंट करेंगे, जब हम बच्चे को कुछ सॉलिड फूड देते हैं, सॉलिड फूड खिलाना स्टार्ट करते हैं, तो हम कुछ ना कुछ चीज़ें बच्चे को कभी रस, कभी जूस, कभी बिस्किट्स, कभी आ, हम कुछ ना कुछ उसको देते हैं। तो बच्चा जिन चीज़ों को पसंद करता है उनको तो वो अच्छे से स्वेलो कर जाता है, बट जिसको वो पसंद नहीं करता उसको वो जीभ के थ्रू बाहर निकाल देगा। इवन अगर उसको दूध नहीं पसंद आ रहा, उसका पेट भरा हुआ है, तो अपनी टंग से वो बाहर उसको निकाल देगा, अपनी टंग से उसको अंदर नहीं निकलेगा, उस बार बार टंग को बाहर करके निकाल देगा। तो इस तरीके से जब उसे कुछ भी खाना पसंद नहीं आता तो वो अपने जीभ के थ्रू बाहर निकाल कर उसको निकाल देता है। और जब बच्चे को मुंह से सांस लेनी होती है, कई बार बच्चे मुंह से सांस लेने की बजाय जीभ निकालना पसंद करते हैं। खांसी, जुकाम, साइनस बंद होने, एलर्जी, टॉन्सिल्स, इस प्रकार की जब बच्चों को प्रॉब्लम हो जाती है या सूजन हो जाती है, तब भी बच्चा अपनी जीभ बाहर निकाल कर अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करता है। कभी-कभी बच्चे को बहुत ज़्यादा गैस की प्रॉब्लम हो जाती है और बहुत ज़्यादा बेचैनी होने लगती है, तो अत्यधिक गैस के कारण और बेचैनी के कारण जो दर्द होता है उसको वो डाइजेस्ट करने के लिए, उसको सॉल्व करने के लिए बच्चा क्या करता है, जीभ को बाहर निकालता है। जब शिशु बार बार जीभ को बाहर निकालता है तो उसको हम tongue thrust भी कहते हैं। जब बच्चों के दांत निकलते हैं तब भी वो जीभ निकालते हैं। दांत निकालने का यही एकमात्र संकेत नहीं होता, मसूड़ों में सूजन, मसूड़ों का लाल हो जाना, मुंह में बच्चों के चीज़ें डाल डाल दे, डाल देना या बच्चा किसी प्रकार से इरिटेट है, तब ऐसी स्थितियों में बच्चा आपकी जीभ बाहर निकाल सकता है। ठीक है। नवजात शिशु दूध पीते समय अपनी जीभ बाहर निकालते हैं और कई बार चार से छः महीने की उम्र के बाद उन्हें जीभ निकालने की आदत पड़ जाती है। इसमें बच्चों को बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, वो अपने मुंह पर लगे आसपास की चीज़ों को लिक करने लगते हैं। तो ये एक नॉर्मल प्रोसेस है, बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल प्रोसेस है।
कुछ बच्चों में मसल टोन कम होता है और जीभ भी एक मांसपेशी है जिसमें मुंह की अन्य मांसपेशियां नियंत्रित करती हैं। मसल टोन की वजह से भी बच्चे सामान्य से ज़्यादा मुंह से जीभ बाहर निकालते हैं। डाउन सिंड्रोम और सेरेब्रल पाल्सी जैसी स्थितियों में भी क्या होता है, जो मसल टोन में कमी आ जाती है, जिसके कारण बच्चे क्या करते हैं, अपनी टंग को बाहर निकालते हैं। इसके अलावा लास्ट में ये मैं यही कहना चाहूँगी कि बच्चों को हिपोटोनिया, माइक्रोग्नाथिया जैसी कई स्थितियाँ के कारण भी बच्चे जीभ बाहर निकालते हैं। अगर आपका बच्चा सामान्य से ज़्यादा, वो बहुत छोटा है और बहुत ज़्यादा जीभ को बाहर निकाल रहा है, साथ ही साथ सलाइवा भी निकाल रहा है, ड्रूलिंग कर रहा है, तो ऐसी कंडीशन में आपको इसको इग्नोर नहीं करना है। आपको अपने डॉक्टर से बात करनी है, अपने बच्चे को ज़रूर चेकअप करवाना है। तो माय
तो माय डियर मॉमीज़, उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए बेनिफिट करे और इसी तरह से मेरे साथ जुड़े रहिए। मैं नेक्स्ट वीडियो मिलती हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।